दोस्तों, हम जब zoom मीटिंग हैंडल करते हैं तो बहुत सारे प्रॉब्लम होते हैं और बहुत सारी सिक्योरिटी का हमें ध्यान रखना पड़ता है। कोई अनवांटेड गेस्ट मीटिंग में आ जाता है, ऐसे लोग आ जाते हैं कि जो बैड वर्ड्स चैट में लिखते हैं या किसी के साथ कम्युनिकेशन करने लगते हैं या मीटिंग को अपने तरह से हैंडल करने लगते हैं। तो बहुत सारी चीज़ें हैं जो zoom मीटिंग करने से पहले हमें ध्यान में रखनी चाहिए। तो चलिए आज देखते हैं कि अगर आप zoom मीटिंग को सेफ एनवायरनमेंट में कंडक्ट करना चाहते हैं तो कौन से ऑप्शंस आपको पहले से सेट कर लेने हैं। तो सबसे पहले आप zoom एप्लीकेशन डाउनलोड करके अपने कंप्यूटर में zoom एप्लीकेशन को रन करते हैं, न्यू मीटिंग पे क्लिक करते हैं। अब जब न्यू मीटिंग पे आप क्लिक करते हैं तो zoom नई मीटिंग शुरू करता है। अब जो नीचे यहाँ पे दिखाई देते हैं सब ऑप्शन, वो सब ऑप्शन हम देखने वाले हैं। इससे पहले वो पूछता है कि आप कैसे ज्वाइन कर रहे हैं, अपने कंप्यूटर का ऑडियो लेके ज्वाइन कर रहे हैं, तो हमें उस पर क्लिक करना है। तो हम कंप्यूटर का ऑडियो यूज़ कर रहे हैं। अब यहाँ से शुरू करते हैं। ये म्यूट वाला माइक है, अगर हमें अपने आप को म्यूट करना है तो इस पर क्लिक करेंगे, जो अभी नहीं करते हैं। अपना वीडियो म्यूट करना है तो हम बंद करके कर सकते हैं वीडियो यहाँ से। तो अभी मेरा वीडियो बंद है, मगर यहाँ से सेटिंग शुरू होते हैं। सबसे पहला सेटिंग करने के लिए ये जो वीडियो के आइकॉन के बाजू में एरो है उस पर क्लिक करते हैं। बहुत सारे ऑप्शन दिखाई देते हैं, मगर हमें जाना है लास्ट ऑप्शन में और वो है video settings. Video setting option पे क्लिक करते हैं तो हमारा वीडियो शुरू होता है। एक वीडियो का प्रीव्यू दिखाई देता है और उसमें हम कैसे वीडियो में दिखाई देंगे वो क्लियर दिखाई देता है। यहाँ पे हमें एक ही ऑप्शन को ध्यान से देखना है, माई वीडियो में मिरर माई वीडियो। अगर आप zoom मीटिंग ऐसे हैंडल कर रहे हैं कि जैसे आप ब्लैक बोर्ड पे कुछ सिखा रहे हैं, तो आपको ये बहुत ध्यान रखना है कि जो ब्लैक बोर्ड पे आप लिख रहे हैं वो सामने वालों को बराबर दिखाई दे, ऐसा ना लगे कि उल्टा जो हम लिखते हैं उससे उनको स्क्रीन उल्टी दिखाई दे। तो ये जो मिरर माई वीडियो है ये ऑप्शन हमें टिक नहीं करना है। Mirror my video option select करेंगे तो हमारा जो बोर्ड पे जो हम लिख रहे हैं वो जो देखने वाले हैं उनको पूरा उल्टा दिखाई देगा। तो ये बहुत ध्यान रखना है। और कोई ऑप्शन में यहाँ पे चेंजेस नहीं करने हैं, जो जैसे भी है वैसे ही रखने हैं। अब ये ऑप्शन हम बंद करते हैं।
तो ये हुआ पहला ऑप्शन वीडियो का। अब यहाँ पे आते हैं, ये सबसे इंपॉर्टेंट ऑप्शन है सिक्योरिटी। तो सिक्योरिटी पे क्लिक करते हैं, आप देखते हैं सिक्योरिटी में बहुत सारे ऑप्शन है। लॉक मीटिंग है, जो एक बार लॉक कर दी तो फिर कोई नया मेंबर उस पर ज्वाइन नहीं हो पाएगा, मतलब मीटिंग चालू रहेगी मगर मीटिंग लॉक हो गई, मतलब nobody can now enter in your meeting. तो ये आपको जब भी सही लगे कि आपकी मीटिंग प्रॉपर शुरू हो गई है और अब आपको कोई नया पार्टिसिपेंट नहीं चाहिए उसमें, तो उस पर आप लॉक मीटिंग कर सकते हैं। एनेबल वेटिंग रूम, ये बहुत अच्छा ऑप्शन है, इस पे टिक मार्क होना चाहिए। एनेबल वेटिंग रूम से क्या होता है कि कोई भी बंदा मीटिंग ज्वाइन करने से पहले हम वेटिंग रूम में रहेगा, वो मीटिंग में नहीं आ पाएगा अनलेस एंड अनटिल हम उसे अलाउ करें। तो ये एनेबल वेटिंग रूम ऑप्शन बहुत इंपॉर्टेंट है, इससे हमारा पूरा कंट्रोल रहता है कि हम किसको मीटिंग में आने देना चाहते हैं। हम मीटिंग के होस्ट है और हम मीटिंग में किसको एंटर करना चाहते हैं ये तभी तय कर सकते हैं जब enable waiting room option selected है। ये चार ऑप्शन भी बहुत इंपॉर्टेंट है। पहली बात तो ये चारों ऑप्शन पे टिक मार्क नहीं होना चाहिए। सबसे पहला है शेयर स्क्रीन, तो allow participants for sharing the screen, ये ऑप्शन बंद होना चाहिए। मतलब जो पार्टिसिपेंट्स है मीटिंग में वो अपनी स्क्रीन शेयर नहीं कर पाएंगे। चैट पे भी हम ऑप्शन ये चैट वाला भी निकाल देंगे, तो जो पार्टिसिपेंट्स है वो चैट नहीं कर पाएंगे। तीसरा ऑप्शन है रीनेम देमसेल्व्स, तो वो अपने आप को रीनेम नहीं कर पाएंगे। मतलब कई बार क्या होता है कि लोग अलग-अलग नाम से एंटर होते हैं तो वो अपना नाम बदल नहीं पाएंगे, तो रीनेम वो नहीं कर पाएंगे। जो भी उसकी आईडी है वही आईडी से वो ज्वाइन होंगे, तो रीनेम पे भी टिक नहीं होगा, ये भी निकाल देंगे। और अनम्यूट देमसेल्व्स, तो वो खुद अपने आप को अनम्यूट भी नहीं कर पाएंगे। हमने उसको म्यूट कर दिया है तो म्यूट ही रहेंगे, वो अनम्यूट नहीं होंगे। ये दोनों ऑप्शन निकाल देने हैं। तो ये हमने देखा, एक ही ऑप्शन हमें सिलेक्ट करके रखना है और वो है enable waiting room, share screen, chat, rename themselves और अनम्यूट देमसेल्व्स। ये चारों ऑप्शन हमें सिलेक्ट नहीं करने हैं। शेयर स्क्रीन से पार्टिसिपेंट अपनी स्क्रीन शेयर नहीं कर पाएगा, चैट से वो चैटिंग नहीं कर पाएगा, रीनेम देमसेल्व्स से वो अपना नाम बदल नहीं पाएगा और अनम्यूट देमसेल्व्स से वो अपने आप को अनम्यूट नहीं कर पाएगा। तो ये हुआ दूसरा सेटिंग। तीसरे सेटिंग के लिए हम पार्टिसिपेंट्स पे क्लिक करते हैं। पार्टिसिपेंट्स पे क्लिक करते हैं तो ये जो स्क्रीन आती है इसमें है सबसे पहला म्यूट ऑल, तो हम सबको म्यूट करना चाहते हैं। तो मतलब वो जो पार्टिसिपेंट्स है वो बीच में कुछ भी कमेंट्स नहीं कर पाएंगे, अपना माइक बंद ही रहेगा उनका।
ये जो ऑप्शन है वो भी बंद रखेंगे। Allow participants to unmute themselves, तो ये बंद रखेंगे, यहाँ पे यस करते हैं। ये जो डॉट्स दिखाई देते हैं इस पे क्लिक करते हैं और ये जो ऑप्शन है वो भी ध्यान से देख लेते हैं, आस्क ऑल टू अनम्यूट। अगर आपको मीटिंग में कोई जगह ऐसी चाहिए जहाँ पे आपको सब पार्टिसिपेंट्स की आवाज़ सुननी है, वो जो बोल रहे हैं वो सुननी है, तो आप यहाँ पे ये सिलेक्ट कर सकते हैं। वरना नॉर्मल मीटिंग जहाँ पे आपको कोई डिस्टर्बेंस नहीं चाहिए पार्टिसिपेंट्स की ओर से, तो ये बंद रखिए। म्यूट पार्टिसिपेंट्स अपॉन एंट्री, ये टिक होना चाहिए, तो जैसे ही वो एंटर होगा वो म्यूट ही रहेगा। Allow participants to unmute themselves हमने अभी निकाल दिया। Allow participant to rename themselves वो भी हमने अभी निकाल दिया उसी ऑप्शन में से। Play sound when someone joins और लीव्स, ये कोई इंपॉर्टेंट नहीं है, इसको भी हम बंद रखेंगे, वरना बीच में साउंड आता रहेगा जैसे भी कोई ज्वाइन होगा। एनेबल वेटिंग रूम वो भी हमने एक्टिव कर दिया है और लॉक मीटिंग अभी हमने नहीं की है। तो ये ऑप्शन हुआ तीसरा ऑप्शन। चौथा ऑप्शन है चैट में। चैट में जाएंगे तो भी वैसी छोटी स्क्रीन एक आएगी, ये जो तीन डॉट है वहां पे क्लिक करेंगे, उसमें लिखा है पार्टिसिपेंट कैन चैट विथ, मतलब जो पार्टिसिपेंट्स मीटिंग ज्वाइन कर रहे हैं वो किसके साथ बात कर पाएंगे चैट के जरिए। तो हम नो वन रख सकेंगे या हम रखेंगे होस्ट ओनली। होस्ट ओनली रखेंगे तो वो जो होस्ट, मीटिंग का होस्ट है, जो कंडक्ट कर रहा है मीटिंग, उससे बात कर पाएंगे, दूसरे पार्टिसिपेंट से बात नहीं कर पाएंगे। तो ये भी एक बहुत अच्छा ऑप्शन है, ध्यान रखना। यहाँ पे चैट में होस्ट ओनली या तो नो वन, ये दोनों में से एक ही ऑप्शन सिलेक्ट करना है। अब लास्ट है शेयर स्क्रीन। शेयर स्क्रीन के बाजू में जो एरो है उस पर क्लिक करके एडवांस्ड शेयरिंग ऑप्शंस में जाते हैं। एडवांस शेयरिंग ऑप्शंस में शेयरिंग ऑप्शन क्या है कि हम अपनी स्क्रीन शेयर करते हैं, हमें कोई प्रेजेंटेशन दिखाना है, कोई वीडियो दिखाना है, तो हम वो दिखा सकते हैं शेयर स्क्रीन ऑप्शन से। तो शेयर स्क्रीन में ये दो ऑप्शन सिलेक्ट होने चाहिए। How many participants can share at the same time, तो ओनली वन, एक ही पार्टिसिपेंट शेयर करें। दो तीन पार्टिसिपेंट साथ में शेयर करने लगेंगे तो फिर क्या होगा कि पार्टिसिपेंट्स कोई भी कोई भी बात और कोई भी स्क्रीन शेयर करने लगेंगे और फिर हमारा कोई कंट्रोल नहीं रहेगा। हु कैन शेयर, तो ओनली होस्ट, जो मीटिंग का होस्ट है वही स्क्रीन शेयर कर पाएंगे, पार्टिसिपेंट शेयर नहीं कर पाएंगे। तो ये दो ऑप्शन भी ऐसे ही सिलेक्ट करके रखने हैं। लास्ट में जो ये रिकॉर्ड है, अब मीटिंग प्रॉपर शुरू करते हैं तो रिकॉर्ड बटन पे क्लिक करते हैं तो मीटिंग का रिकॉर्डिंग शुरू हो जाता है अपने आप। और यहाँ पे आप देख सकते हैं दो बटन है, पॉज बटन है और स्टॉप बटन है। पॉज बटन से हम मीटिंग का रिकॉर्डिंग पॉज कर सकते हैं और स्टॉप बटन से मीटिंग का रिकॉर्डिंग पूरा बंद हो जाता है। तो ये सब ऑप्शन बहुत इम्पोर्टेंट है। कोई भी मीटिंग शुरू करने से पहले, zoom मीटिंग आप अपने कॉलेज स्टूडेंट्स के साथ कर रहे हैं, स्कूल के स्टूडेंट्स के साथ कर रहे हैं, तो ये बहुत इम्पोर्टेंट है कि आप ये सभी ऑप्शन सिलेक्ट कर लें प्रॉपरली, तो आपकी मीटिंग सेफ एनवायरनमेंट में कोई भी तरह की डिस्टर्बेंस के बिना हो जाएगी। तो दोस्तों, आज पूरी दुनिया zoom के ज़रिए टीचिंग और मीटिंग और बहुत कुछ अपने फ्रेंड्स के साथ कनेक्ट हो रहे हैं, मगर सिक्योरिटी सबसे इम्पोर्टेंट है। जब हम इलेक्ट्रॉनिकली डिजिटली किसी के साथ कम्युनिकेट कर रहे हैं तो सिक्योरिटी बिकम्स वेरी इंपॉर्टेंट। तो I hope you understood this. Last में जब मीटिंग एंड करेंगे तो एंड मीटिंग फॉर ऑल करना है, लीव मीटिंग नहीं करना है, एंड मीटिंग फॉर ऑल करना है। और जैसे ही एंड मीटिंग करेंगे वो अपना मीटिंग कन्वर्ट कर लेगा। और यहाँ पे आप देख सकते हैं पूरी मीटिंग का डिटेल्स आ गई। ये वीडियो है, मीटिंग का रिकॉर्डिंग है, ये सिर्फ ऑडियो है। अगर आपको सिर्फ मीटिंग की ऑडियो चाहिए वो है, और अगर आपने कुछ चैट किया है तो एक चैट का भी यहाँ पे ऑप्शन आ जाएगा कि कितने लोगों ने क्या-क्या चैट किया है।